नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो Rohilogy Haryana public service commission, जिसने कुछ महीनों ही पहले हरियाणा में एडीओ का वैकेंसी निकाला था, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव कैडर का था और ग्रुप बी का जॉब था, बहुत ही बढ़िया जॉब था, जिसकी फीस लगभग एक हज़ार रुपये थी अदर स्टेट वालों के लिए। तो उसका syllabus फाइनली announced हो चुका है। बहुत ही अच्छा न्यूज़ है, गुड न्यूज़ है हमारे कैंडिडेट्स के लिए। तो आइए इसको विस्तार से देखेंगे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। एग्जाम का जो पैटर्न है वो क्लियर कट बताया गया है। इसमें टोटल 100 एमसीक्यू होंगे जो कंप्लीटली एग्रीकल्चर से ही होंगे। कोई भी मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, फलना ढेकना पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये होगा इंग्लिश लैंग्वेज में ही, हिंदी में नहीं होगा। तो जो भी हिंदी विद्यार्थी हैं उनको इस बात की समस्या हो सकती है। मैक्सिमम मार्क्स जो होगा वो भी 100 ही होगा, मतलब एक क्वेश्चन एक नंबर कैरी करेगा। उसके बाद वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है, इस बात को कंठस्थ कर लीजिए, कुछ भी तुक्का मारकर मत आइएगा। उसके बाद ये जो एग्जाम होगा वो ओ एम आर बेस्ड होगा, ठीक है। अब वेटेज की बात कर लेते हैं, क्योंकि इसमें एक एग्जाम है, सिंगल मेंस एग्जाम है, उसके बाद सीधा इंटरव्यू होगा, जिसको वावा वॉइस भी बोला गया है इसमें। तो इसका जो वेटेज है वो रिटन टेस्ट का जो वेटेज होगा 87.5% होगा और जो इंटरव्यू होगा उसका 12.5% होगा। अब समझना ये है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कितने लिए जाएंगे इंटरव्यू के लिए, तो जितना सीट है उसका लगभग दो गुना, extent of two times shortlist किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। उसमें 50% लोग छटेंगे और 50% लोग सेलेक्ट होंगे। तो आइए आगे देखते हैं। 50% क्वालिफाइंग मार्क्स है, मतलब जितना स्कोर आपको करना है वो करना है आपको 50%, मतलब 100 में से 50 क्वेश्चन आपके अगर सही होते हैं तब आप एक डिजर्विंग कैंडिडेट माने जाएंगे, अदरवाइज आप नहीं माने जाएंगे। भले ही जो भी कटअप जाए उससे मतलब नहीं है, कटअप हमेशा 50% से ऊपर ही सेट करेगी। सीट अगर इसका खाली भी चल जाता है तो इसको फर्क नहीं पड़ता, कहने का मतलब ये है। और जो भी रिजर्व्ड कैटेगरी है उस स्टेट से जो आएंगे, क्योंकि रिजर्व्ड कैटेगरी का जो बेनिफिट मिलता है वो मिलता है सिर्फ उस स्टेट वालों को, तो उनके लिए 45% है, इतना ही स्कोर उनको करना पड़ेगा, ये भी एक कम स्कोर नहीं है। तो इस तरह से एग्ज़ाम पैटर्न है जो आपको भली भांति समझना चाहिए। अब चलिए, चलिए फाइनली बात करते हैं डेट ऑफ एग्ज़ाम की। ये है sixteen of October, world food day के दिन सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर को इसका एग्ज़ाम होगा। तो कमर कस लीजिए, आपको लगभग डेढ़ महीना पहले इन्फॉर्म किया गया है। तो अगर आप तैयारी पहले से भी कर रहे हैं, अगर नहीं भी कर रहे हैं, तो this is sufficient for just for only agriculture.
अगर सिर्फ एग्रीकल्चर अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपके लिए सफिशिएंट टाइम है। देखिए ये आज का ही नोटिफिकेशन है, पाँच नौ दो हज़ार बाईस टीचर्स डे के ही अनाउंस कर दिया गया है। तो बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है हमारे स्टूडेंट्स के लिए जो लोग इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। एग्रीकल्चर का बहुत ही लंबा चौड़ा syllabus है, बस शॉर्ट में ये बता दूं कि पूरा इकोलॉजी मतलब हर एक चीज़ पढ़ना है आपको। ये अलग वे में समझाने की कोशिश किया है, बट एग्रोनॉमी आपको पढ़ना है, पीपी आपको पढ़ना है, हॉर्टिकल्चर पढ़ना है, ये सारा कुछ आपको मिलेगा। वाटर शेड मैनेजमेंट को थोड़ा ठीक से पढ़िएगा, ये आपको एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में मिलेगा। तो ये सब चीज़ आपको ठीक से पढ़ना है, जिसकी सख्त आवश्यकता है आपको। Soil conservation, physical and chemical properties, वही सॉइल साइंस आपको पढ़ना है, कुछ अलग नहीं है, इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना है। जो आप एग्रीकल्चर पढ़ रहे हैं जस्ट वही है, बस समझने का फेर है, syllabus एग्जैक्ट वही है। Farm management, scope, importance and characteristics, farm planning, ये सारा कुछ जो आपको मिलेगा एग्रोनॉमी में मिल जाएगा। क्रॉप के बारे में पढ़ना है सब कुछ, सेल स्ट्रक्चर तो आप आ जाइए इसमें, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स में, हिस्ट्री ऑफ प्लांट ब्रीडिंग देखिए पढ़ना है पूरा, मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पढ़ना है, सेल्फिंग एंड क्रॉसिंग पढ़ना है। जो जितना भी syllabus इसमें आपको दिख रहा है वो कुछ अलग नहीं है। आप ये मत सोचिए कि पूरा syllabus बैठ कर पढ़ रहे हैं तो लग रहा है कि नहीं ये अलग है, कुछ अलग नहीं है। जो पढ़ते आ रहे हैं उसी को पढ़िए और पुख्ता कीजिए उसको, ठीक है। फूड प्रोडक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि आपको मिल जाएगा, जो रिसेंट डेटा है मतलब एग्रीकल्चरल स्टैटिक्स, बस उससे क्वेश्चन मिलेंगे। उसके बाद देखिए मैक्रो न्यूट्रिएंट, मैक्रो न्यूट्रिएंट, ये सब का बात किया गया है। तो सब कुछ वही है, बस इसको एक्सप्लेन करना है क्योंकि syllabus तो मेंशन किया ही जाएगा, विदाउट syllabus मेंशन किए एग्जाम कैसे लेगी। तो ऑलमोस्ट syllabus वही है, इसमें हेक्टिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहे थे, फाइनली syllabus आ गया है। तो इस तरह से आप तैयारी कीजिए। सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर ये डेट आप दिमाग में बिठा लीजिए, लगभग डेढ़ महीना है, डेली टारगेट कीजिए और चैप्टर वाइज खत्म करते जाइए। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।